Hello friends, welcome to my channel. और आज का टॉपिक है सामाजिक मानदंडों की विशेषताएँ। अगर आप यूपी पीजीटी टीचर की तैयारी कर रहे हैं या फिर ugcnet की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो काफ़ी हेल्प करेगा आपको। तो चलिए देखते हैं सामाजिक मानदंडों की विशेषताएँ, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सोशल नॉर्म्स। सामाजिक मानदंडों की प्रकृति को अधिक स्पष्ट समझने के लिए उनकी विशेषताएं समझते हैं। पहली क्या कह रही है कि सामाजिक मानदंड का अर्थ उन सामाजिक नियमों से है जिनका पालन करने की अपेक्षा समाज के सदस्यों से की जाती है, यानी कि हम सभी से की जाती है कि समाज ने जो नियम बनाए हैं उन्हें हमें उनका उसी तरीके से पालन करें। सामाजिक मानदंडों, रुकिए एक मिनट, हाँ, सामाजिक मानदंडों में अनेक छोटे और बड़े नियम होते हैं और उपनियम भी पाए जाते हैं। सामाजिक मानदंड सभी समाजों में अनिवार्य रूप से पाए जाते हैं, सभी को पता है। हम ऐसे समाज की कल्पना भी नहीं कर सकते जहाँ कोई आदर्श नियम ना हो। मानव समाज की आदर्श व्यवस्था लाखों वर्ष पुरानी है। इसका विकास मानव समाज के एक अंग के रूप में हुआ है क्योंकि यह मौलिक सामाजिक आवश्यकता की पूर्ति में सहायक है। सामाजिक मानदंड मानव समाज के साथ ही उत्पन्न हुए हैं। सामाजिक मानदंड भिन्न भिन्न मानव समूह के बीच उत्पन्न होने वाले संघर्षों में सामाजिक अस्तित्व की रक्षा करते हैं। जब जब भी कोई परेशानी आती है समाज में तो उनसे संघर्ष करना भी हमें ये मानदंड ही सिखाते हैं। अगला है, सामाजिक मानदंड का पालन बाहरी दबाव के कारण नहीं किया जा सकता, वरन इसलिए भी किया जाता है कि लंबे समय तक उनका पालन करने के कारण वे मानव व्यवहार के अभिन्न अंग बन चुके हैं और मानव स्वचालित रूप से अपने व्यवहार में आजीवन उनका पालन करे। सामाजिक मानदंड मानव का पथ प्रदर्शन करते हैं तथा उसके अपने व अन्य व्यक्तियों के बारे में निर्णयों को निर्धारित भी करते हैं। सामाजिक मानदंडों के पालन तथा उल्लंघन से ही व्यक्तित्व और समाज की बहुत सी समस्याएँ उत्पन्न होती हैं। सामाजिक मानदंड सापेक्ष होते हैं, ठीक है, अर्थात सामाजिक मानदंड सभी व्यक्तियों पर सभी परिस्थितियों में समान रूप से लागू नहीं होते। उदाहरण के लिए जो मानदंड स्त्रियों के लिए उचित है वे सदैव पुरुषों के लिए भी उचित हों ऐसा नहीं है। सैनिक से संबंधित मानदंड और डॉक्टर से संबंधित मानदंड अलग-अलग होते हैं। तो इस प्रकार से जो है विवाह के मानदंड जन्मोत्सव के मानदंड से अलग है। तो इसलिए ठीक है, आपको इस बात समझ में आई होगी। सामाजिक मानदंड नैतिक कर्तव्य की भावना से संबंधित होते हैं, अर्थात ये बताते हैं कि किसी भी व्यक्ति को विद्यमान परिस्थितियों के अनुसार कुछ विशेष प्रकार की व्यवहार करना चाहिए और अवश्य करने चाहिए अथवा अनिवार्य रूप से भी करने चाहिए। इसमें कर्तव्य पालन की भावना निहित रहती है। अगला देख लेते हैं, सामाजिक मानदंड में विकल्प भी होते हैं। वे ये संकेत करते हैं कि किसी एक मानदंड की तुलना में दूसरा कौन सा मानदंड चुनना चाहिए, लेकिन पूर्णतः किसी एक मानदंड को चुनने के लिए व्यक्ति को बाध्य नहीं किया जाता। उदाहरण के लिए सभ्य समाज से अपेक्षा की जाती है कि व्यक्ति अपनी दाढ़ी बनाए, किंतु व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है कि वो सेफ्टी रेजर उस तरह बिजली की मशीन से किसका प्रयोग करे। किसी एक का प्रयोग करने पर उस पर दबाव नहीं डाला जाता है। सामाजिक मानदंड व्यक्ति को प्रभावित करते हैं, साथ ही उनसे प्रभावित भी होते हैं। सामाजिक मानदंड लिखित अलिखित दोनों प्रकार के होते हैं। प्रथा, परंपरा, रूढ़ियाँ, फैशन अलिखित सामाजिक मानदंड है तो कानून जो है लिखित है।
अगला है सामाजिक मानदंड का संबंध सामाजिक उपयोगिता एवं आवश्यकताओं से है। अंतः आवश्यकताओं के बदलने के साथ साथ सामाजिक मानदंड भी बदलते हैं। समय के साथ साथ उनमें भी परिवर्तन नहीं होता है। यदि उनमें परिवर्तन नहीं होता है तो वे कुरीतियों का रूप ले लेती हैं, ठीक है। समाज मानदंड का संबंध समाज से वास्तविक परिस्थिति से है। उदाहरण के लिए यदि समाज का मानदंड बना दे कि हर व्यक्ति के पास अपनी कार होनी चाहिए, लेकिन कार खरीदने के लिए पैसे सुविधाओं के अभाव में मानदंड व्यर्थ हो जाएगा। अगला है समाज मानदंड समाज नियंत्रण के वे साधन है जो मान्य व्यवहार को नियंत्रित और व्यवस्थित करती हैं और ये सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के साधन के रूप में कार्य करती हैं। तो अब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में बात करेंगे सामाजिक मानदंड यानी आदर्श नियमों का वर्गीकरण। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।